नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूँ शरद प्रधान और आज हम बात करेंगे कि क्या हाल में जो सुप्रीम कोर्ट ने Adani ग्रुप के संदिग्ध घोटालों के खिलाफ एक जाँच कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करी है, जो कि एक रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज के अंडर में बनाई गई है, पाँच मेंबर की कमेटी, क्या वो पर्याप्त है उन घोटालों की सही माने में जाँच कर पाने में? इसमें कोई शक नहीं है कि जो रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज हैं, उसके अध्यक्ष और उनके अलावा जो पाँच मेंबर्स हैं, वो सब अपनी अपनी फील्ड के बहुत ही माहिर हैं और सब अबव बोर्ड और सबकी एक अब अलग एक हैसियत है, एक इंटेग्रिटी है, हर एक हर एक का एक बहुत ही उच्च स्तर है। एक रिटायर्ड चेयरमैन है स्टेट बैंक ऑफ India के, एक रिटायर्ड आईसीआईसीआई बैंक के चेयरमैन हैं और इस बैंकिंग इंडस्ट्री के बहुत जाने माने K V Kamath. उनके अतिरिक्त नंदन नीलेकनी हैं जो कि इंफोसिस जैसी एक प्रेस्टीजियस कंपनी के को फाउंडर हैं और भारत में आधार कार्ड के वो कहे जाते हैं, इस देश में लाए हैं जो आधार कार्ड को। उनके अतिरिक्त Somashekhar Sundaresan हैं जो कि बहुत ही मशहूर वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट के लॉयर रहे हैं और उनका नाम भी रिकमेंड हुआ था जजशिप के लिए। और ऐसे सारे लोग हैं कि जिनके बारे में किसी प्रकार की किसी को कोई शंका नहीं हो सकती। लेकिन क्या ये पर्याप्त है उन घोटालों को इन्वेस्टिगेट करने में जिनको दरअसल पब्लिक जानना चाहती है? और वो है मेन मुद्दा ये कि क्या Adani ने जो कुछ किया, क्या वो मुमकिन था करना अगर उन्हें सरकार का संरक्षण ना मिलता? सबको मालूम है, ये कोई, कोई ऐसी बात नहीं है जो छुपी रही हो कि Adani के जो ग्रुप के जो मालिक हैं Gautam Adani, उनके और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की में कितनी घनिष्ठता रही है, ये सबको मालूम है, जग जाहिर है, कोई नई बात नहीं है। और उस वजह से माना जाता है कि Adani को समय-समय पर सरकार ने जो है हमेशा मदद करी है कि वो उस टाइम में 2014 में जब Gautam Adani की कंपनियों का लेवल जो था अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, वो 609 नंबर पे आते थे रईसों की लिस्ट में, और आज की डेट में यानी कि 8 साल से कम में वो Gautam Adani पहुँच गए विश्व के नंबर 2 रिचेस्ट मैन।
तो कोई भी आदमी जिसका कि इस किस्म का मीटियोरिक राइज हो इतने कम पीरियड में, वो बिना सरकारी संरक्षण के, बेकार, बिना सरकार के बार बराबर मुस्तकिल मदद के इस तरीके से इतना रईस नहीं बन सकता दुनिया में कहीं पे भी। और यही सवाल बार बार उठाया गया है कि Gautam Adani किस तरीके से इतने रईस हो गए, इतने बड़े रईस हो गए कि दुनिया के नंबर टू बन गए। तो क्या इसमें उनकी जो घनिष्ठता थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से और सरकार के पूरे अमले सिस्टम से, जिस तरह उनके कहने पे उनकी मदद के लिए कई बार पॉलिसीज बदली गई हैं, रूल्स बनाए गए हैं जो उनको बेनिफिट करते थे। और यही वजह थी कि SEBI जैसी संस्था जिसका काम है शेयर मार्केट को रेगुलेट करने का, वो भी एक तरीके से माना जाता है उसने भी बहुत से जो गड़बड़ियाँ थी उनको नजरअंदाज किया। अब देखिए, एक्ट ऑफ कमीशन होता है, एक्ट ऑफ ओमिशन होता है। इस केस में आपने आपने आँख में पट्टी बाँध ली और जिस स्टेज में वो रोक सकते थे, आज की डेट में जिस तरीके से Adani के शेयर्स को ऊपर बढ़ाया गया और फिर गिराया गया, उससे कितने लाखों करोड़ों लोगों का, इन्वेस्टर्स का, आम इन्वेस्टर का कितना नुकसान हुआ, हजारों करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। उसके लिए कोई जिम्मेदार है कि नहीं है? ये जो आदेश हुआ है सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें ये समिति बनाई गई है, उनकी टर्म्स ऑफ रेफरेंस में इस तरीके की चीजें तो हैं कि SEBI से मांगी है दो महीने के अंदर रिपोर्ट कि वो बताए कि किस तरीके से ये मार्केट का रेगुलेशन वो करती रही है और किस तरीके से उस मार्केट रेगुलेशन में कहां-कहां गड़बड़ियां हुई हैं। और उसमें यह भी है कि SEBI से क्या गड़बड़ियां हुई हैं कि इनका जो शेयर मार्केट था वो किस कदर ऊपर बढ़ा, शेयर के प्राइसेस बढ़े, उसमें इंटरनल ट्रेडिंग हुई या नहीं हुई, इस तरीके की चीज़। लेकिन उसमें कहीं पे भी टर्म्स ऑफ रेफरेंस में इस बात का जिक्र नहीं है कि Adani के जो पॉलिटिकल कनेक्शंस थे उससे क्या लाभ मिला। और वही असली क्रक्स है, वही जड़ है सारे घोटाले की। इसको क्यों सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ दिया है ये समझ में नहीं आता, क्योंकि जब मामला उठाया गया था तो सारी बात इसी की थी कि किस तरीके से इनके संबंधों के कारण लोगों की आँखों में धूल झोंकी गई Adani कंपनी द्वारा, और उस ट्रैप में लोगों ने आकर के तमाम पैसे अपनी सेविंग्स डाल दी, और नतीजा यह हुआ कि जब क्रैश हुआ तो वो सारी कंपनियाँ, लोगों का पैसा डूब गया।
ये किस तरीके से किया गया, ये इस बात पे शक है और इस बात के काफ़ी उदाहरण हैं जो दिए गए Hindenburg रिपोर्ट में। Hindenburg रिपोर्ट खुद इतनी एग्जॉस्टिव है, उसमें इतनी चीज़ें हैं कि अगर वही कायदे से उसको लेकर के सवाल पूछे जाते Adani से तो ज़्यादा मुफीद होता। अट्ठासी क्वेश्चंस Hindenburg रिपोर्ट में रेज करे हैं Adani के खिलाफ, जिसका Adani आज तक जवाब नहीं दे पाए। वो अलग बात है कि उन्होंने सैकड़ों पन्ने के जवाब बनाए, लेकिन उनमें उन सवालों का जवाब नहीं है। बड़ी सफाई से उनको सरकमवेंट करते हुए ये जवाब बनाए गए। अब इसमें उम्मीद की जा रही थी कि सुप्रीम कोर्ट उन सवालों को फिर इनसे पूछवाएगा और ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस में इस तरीके का जिक्र होगा जिससे उन चीज़ों पे फोकस हो सके, क्योंकि उन चीज़ों पे फोकस नहीं होने से जो Adani हैं, जो जो अगर उन्होंने गड़बड़ करी है तो वो सामने नहीं आएगी। इसलिए ये बात फिर से जो है मुझे लगता है या तो किसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट के सामने उसी बेंच के सामने जिन जिन पी I else पे ये पूरा ये मैटर टेकअप हुआ है, उन लोगों को फिर से एक इसमें अगर वो देते हैं कोई फर्दर एप्लीकेशन, ये रेस करते हुए कि साहब सप्लीमेंट्री ये भी पूछा जाए कि क्या, और ये इस कमेटी को जांच करना चाहिए, क्योंकि माफ करिएगा इसमें जो जो समिति है इसमें हैं सब एमिनेंट लोग, लेकिन इनमें से कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसका शेयर मार्केट के गोलमाल करने के का एक्सपीरियंस हो, यानी कि गोलमाल को पकड़ने का एक्सपीरियंस हो कि शेयर मार्केट किस तरह चलता है और उसमें किस प्रकार की गड़बड़ियां होती हैं। इस प्रकार का कोई व्यक्ति इस समिति में नहीं है। और महज ऐसा लग रहा है कि इसमें सारे सवाल जो पूछे जाने वाले हैं टर्म्स ऑफ रेफरेंस के हिसाब से, वो ज़्यादातर SEBI की वर्किंग और उसमें देखना कि किस तरीके से इन्वेस्टर का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हो, आगे भी इस तरीके की चीज़ें सजेस्ट करे ये कमेटी। ये ठीक बात है, इन्वेस्टर का इंटरेस्ट सुप्रीम है, लेकिन इन्वेस्टर का इंटरेस्ट सही माने में तब प्रोटेक्ट होगा जब ये सामने आएगा कि इन्वेस्टर की आंख में किस तरीके से Adani ग्रुप ने धूल झोंकी और वो धूल झोंकता रहा और सरकार देखती रही, इसके पीछे क्या है। इसीलिए कहते हैं कि इस टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो हैं वो पर्याप्त नहीं हैं। Adani के का असली जो संदिग्ध घोटाले हैं उसका एक्सपोजर कायदे से तभी होगा जब यह भी इन्वेस्टिगेट हो कि क्या सरकार और प्रधानमंत्री से जो उनकी घनिष्ठता रही है, उसका Adani ने किस तरह से फायदा उठाया और उसकी वजह से जो ये हुआ और ये सामने आया है और जिसकी वजह से तमाम इन्वेस्टर्स आज रो रहे हैं उस पे, वरना यही माना जाएगा और लोगों में ये इस बात का अभी से एक शक पैदा हो गया है कि क्या इस समिति के ज़रिए से कहीं ऐसा तो नहीं है, कोई सोचता है कि ये बड़े आहत हुई है, ये बहुत आहत हुए हैं Adani ग्रुप, लेकिन कुछ लोगों का ये भी मानना है कि ये शायद Adani ग्रुप के लिए किसी प्रकार की राहत तो नहीं है। ये समय बताएगा।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।